Hello everyone, welcome back to the second lecture of design of steel structure. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं types of loads के बारे में कि एक स्ट्रक्चर में किस तरह के लोड्स एक्ट करते हैं, वो लोड्स क्या होते हैं, उनकी वैल्यूज़ कहाँ से आती है, ये सारी चीज़ें हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। तो types of load, सबसे पहले कितने types of load होते हैं जो स्ट्रक्चर पे लगते हैं। सबसे पहला है Dead load, क्या होता है ये भी एक्सप्लेन करेंगे हम लोग। सेकंड आएगा इम्पोज लोड। इम्पोज लोड के अंदर live load, crane load, snow load, hydrostatic and earth pressure and horizontal loads on parapet, ये सारे लोड्स होते हैं, ये इम्पोज लोड के अंदर आते हैं। थर्ड होता है wind load, फोर्थ है earthquake load एंड लास्ट है एक्सीडेंटल लोड्स। अब ये सारे लोड्स क्या होते हैं? सबसे पहला Dead load. Dead load आपको वो लोड होता है जो स्ट्रक्चर में मूव नहीं कर सकता है, मतलब वो लोड जो स्ट्रक्चर में एक बार स्ट्रक्चर बनने के बाद जो उस पर एक्ट किया वो उस पर परमानेंटली रह जाता है। जैसे कि आप अगर आप बिल्डिंग की बात करें तो आप अगर चार पिलर्स पे अगर आपने एक स्लैब कास्ट किया है तो वो स्लैब का जो अपना वेट है वो एक Dead load कहलाएगा। उसके बाद जब वो स्लैब के लोड जब इक्वली पिलर्स पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे तो वो लोड प्लस उसके बाद जो पिलर का जो अपना डायमेंशन है, उसका जो अपना सेल्फ वेट है, वो आपका Dead load कहलाएगा। तो जो स्ट्रक्चरल मेंबर्स का जो अपना लोड होता है, या तो वो स्टील स्ट्रक्चर होगा तो उसमें जो स्टील के सेक्शंस आप यूज़ करेंगे उसका जो अपना वेट होता है वो कहलाता है आपको Dead load. तो ये हो गया Dead load. अब ये वैल्यूज़ आपको कहाँ से मिलती है कि आप कौन से स्ट्रक्चर में क्या मेंबर यूज़ कर रहे हैं या आप किस तरह का मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, तो इसकी वैल्यूज आपको मिलती है इंडियन स्टैंडर्ड कोड में I S eight seven five part one में। इस पार्ट वन में आपको स्ट्रक्चर्स के ऊपर एक्ट करने वाले सारे लोड्स का, आपको सारे मटेरियल्स का यूनिट वेट दिया हुआ है कि वो उनका यूनिट वेट कितना होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग बात करें जैसे पीसीसी की, पीसीसी में आपको प्लेन सीमेंट कंक्रीट, इसमें आपको यूनिट वेट होता है 24 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब, हर मीटर क्यूब पे 24 किलोन्यूटन उसका सेल्फ वेट है। अगर इसी पीसीसी में हम रेनफोर्समेंट ऐड कर देंगे तो वो कहलाएगा आरसीसी। तो आरसीसी यानी रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, तो उसका यूनिट वेट हो जाता है 25 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। अगर हम लोग सीमेंट मोटार की बात करें तो सीमेंट मोटार का सेल्फ वेट हो जाता है आपको 20 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। ब्रिक की बात करें तो 20 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। तो इन सारे मटेरियल्स का जो स्टील की बात करें तो 78 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। तो ये सारी चीज़ों का जो सेल्फ वेट है, जो यूनिट वेट है, वो आपको I S eight seven five part one में प्रोवाइडेड है। तो अगर आप कोई मेंबर यूज़ कर रहे हैं वो अगर स्टील का है तो आप स्टील का यूनिट वेट अगर आपको नहीं पता है तो आप I S eight seven five part one खोलेंगे, उसमें आपको उसका यूनिट वेट मिल जाएगा। फिर उसको जो मेंबर यूज़ कर रहे हैं उसके लेंथ, ब्रेथ और डेप्थ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको उसका टोटल वेट मिल जाएगा जो आपका Dead load होगा, जो उसका एक्ट करेगा। तो ये आपको आएगा Dead load के अंदर में।
इसके बाद आता है इम्पोज लोड। इम्पोज लोड हर उस लोड को कहते हैं जो स्ट्रक्चर बनने के बाद उस पर बाहर से इम्पोज किया गया हो। जो स्ट्रक्चर का अपना वेट होता है उसके अलावा जो उस पर मूवमेंट्स हो या उस पर अलावा जो उसमें हम स्टेशनरी लोड अगर उस पर रख दें, जैसे कि फर्नीचर हो गया, व्हीकल्स हो गए, फिर आपको ये Live load जो होता है, ये Live load आपको आता है फर्नीचर और जो पीपल के मूवमेंट होते हैं घर के अंदर। अगर हम बिल्डिंग की बात करें तो जो पीपल के वेट होते हैं, जो हमारे सेल्फ वेट होते हैं, वो जो फर्नीचर का लोड होता है, ये सारा Live load में ऐड आता है। अगर हम ब्रिज की बात करें तो जो व्हीकल्स की मूवमेंट होती है, वो व्हीकल्स का जो वेट होता है वो आपको Live load के अंदर आता है। उसके बाद आता है आपको crane load. जब आप बड़े-बड़े स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसमें अगर आप मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की बात करें तो अगर आप ट्वेंटी स्टोरी के स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो उसमें आप कंस्ट्रक्शन में क्रेन का हेल्प लेते हैं। तो वो क्रेन जो होता है वो एक तो बॉटम पे सपोर्टेड होता है और प्लस आपके बिल्डिंग के साइड्स पे सपोर्टेड होता है। अगर ये आपका बिल्डिंग है और इसमें आपको अलग-अलग फ्लोर्स हैं और आप अगर एक यहाँ पे एक टावर क्रेन का यूज़ कर रहे हैं तो ये एक तो आपके ग्राउंड पे फुटिंग बना करके सपोर्टेड होगा और उसके बाद ये थोड़े-थोड़े इंटरवल पे आपको beams या कॉलम्स पे सपोर्ट कर दिया जाता है ताकि ये विंड के प्रेशर से फॉल नहीं हो जाए। तो ये जो सपोर्ट्स लगते हैं तो ये भी आपको कॉलम्स पे या beams पे, अगर ये जॉइंट्स पे लगते हैं तो ये beams पे एक पॉइंट लोड की तरह एक्ट करता है। तो इन इस चीज़ को भी कंसिडर करना पड़ता है। तो ये आपको कहलाता है इम्पोज लोड, ये स्ट्रक्चर में बाहर से इम्पोज किया गया। उसके बाद आता है आपको snow load. जब आप माउंटेनियस रीजन में कहीं कंस्ट्रक्शन करते हैं तो वहाँ अगर आप या तो ब्रिज बनाएँ या आप बिल्डिंग्स बनाएँ, उसके ऊपर आपको स्नोफॉल होता है तो स्नो का वेट आता है। तो वो स्नो का हम लोग जो यूनिट, जो सारे कैलकुलेशंस होते हैं snow load के, वो हम लोग करते हैं I S eight seven five part four से। ये पार्ट फोर आपको snow load को कंसिडर करता है। जो पार्ट वन होता है वो आपको Dead load को कंसिडर करता है, और जो इसी एट सेवन फाइव का जो पार्ट टू होता है वो आपको ये इम्पोज लोड में Live loads, crane loads, इन सारे में डील करता है। तो अगर आपको Live load से जुड़ा हुआ कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगा तो आप एट सेवन फाइव पार्ट टू से लेंगे, अगर आपको Dead load से चाहिए होगा तो पार्ट वन से लेंगे, और अगर आपको snow load का चाहिए होगा तो आप पार्ट फोर से लेंगे। इसके बाद आता है hydrostatic and earth pressure. Hydrostatic loads मतलब जो वाटर के लोड्स लगते हैं, जैसे अगर हमने बेसमेंट में अगर एक टैंक बनाया है, या यूं कहें तो ये एक बेसमेंट है जिसमें हमने कार पार्किंग बनाया है, तो इसमें अगर बाहर के तरफ में अगर कोई रिवर है या अगर कोई पॉन्ड है तो उस पर जो वाटर्स होंगे तो उस वाटर का प्रेशर आपको वॉल के ऊपर लगेगा, तो ये वॉल पे आपको हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर आएगा। या फिर अगर यहाँ पे पानी नहीं है और यहाँ पे अगर ये ग्राउंड ही है पूरा, तो इस ग्राउंड में जो सॉइल होगा उसका आपको प्रेशर आपको इसके ऊपर आएगा, वॉल के ऊपर, तो वो आपको कहलाएगा earth pressure. तो अगर मिट्टी है तो earth pressure आएगा। तो ये अक्सर आपको ग्राउंड के नीचे बनने वाले जो सब स्ट्रक्चर होते हैं, जो ग्राउंड से नीचे बनाए जाते हैं, उनमें आपको ये हाइड्रोस्टैटिक एंड earth pressure ज़्यादातर टाइम पे लगता है। तो इससे जुड़ा हुआ आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगा या कैलकुलेशन के फॉर्मूला चाहिए होगा तो वो आपको मिलेगा I S eight seven five part five में।
इस, तो इसके बाद आता है horizontal loads on parapet. Parapet क्या होता है? जो एक बिल्डिंग के छत पे जो आप एक वॉल देते हैं, जो आपको सेफ्टी पर्पज से आप देते हैं कि ये किसी भी एक्सीडेंट को प्रिवेंट करेगा, तो ये वॉल फ्री स्टैंडिंग वॉल होता है। तो इस पे जब विंड चलता है तो विंड हमेशा जो जितना हम ऊपर जाएंगे अर्थ से उतना विंड का प्रेशर ज़्यादा होता जाता है। तो जब आप टॉप स्टोरी पे आप फ्री स्टैंडिंग अगर आप एक वॉल देते हैं तो उसके ऊपर विंड का प्रेशर लगता है, तो विंड का प्रेशर आपको ये पैरापेट को गिरा सकता है। तो इसके लिए आपको इस पैरापेट को इस wind load के लिए आपको डिजाइन करना पड़ेगा। तो ये जो wind load होता है ये आपको इस पैरापेट पे हॉरिजॉन्टल लगता है, या तो इस डायरेक्शन में या इस डायरेक्शन में, इसलिए इसको कहते हैं हॉरिजॉन्टल लोड्स ऑन पैरापेट। तो ये आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा कि पहले wind load क्या होता है और फिर wind load का इस वॉल के ऊपर क्या वैल्यू आ रहा है, और फिर आपको ये वाली जो पैरापेट वॉल होगी वो उस तरह से डिजाइन करनी पड़ेगी कि ये आपको कितना थिक प्रोवाइड करना है। तो ये सारे जो लोड्स हम पढ़ रहे हैं तो इन सारे लोड्स का पर्पस ये है कि आपको इन लोड से ये डिटरमाइन करना है कि जो आप बिल्डिंग पे आपका जो एक लोड आता है तो वो लोड की वैल्यूज़ क्या होगी। फिर जब वो लोड की वैल्यूज़ निकल जाएगी तो फिर उस लोड के वजह से आपके बिल्डिंग के जो कंपोनेंट्स हैं, या अगर आप बिल्डिंग बना रहे हैं तो beams हो गए, कॉलम्स हो गए, फाउंडेशंस हो गए, तो इन सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट क्या होगी, इनके क्या साइजेस प्रोवाइड करने पड़ेंगे, इनमें क्या रेनफोर्समेंट देना पड़ेगा। अगर आप steel structure बना रहे हैं तो इसमें आपको इन सारे लोड्स की वजह से कितने सेक्शन साइजेस रिक्वायर्ड होंगे, अलग अलग तरह के सेक्शंस होते हैं, तो आप कौन सा सेक्शन प्रोवाइड करेंगे जो आपके इन लोड्स को वो रेजिस्ट कर लेगा और आपका स्ट्रक्चर फेल नहीं होगा। इन सारे लोड्स को पढ़ने का सिर्फ ये पर्पस है। इसके बाद आता है थर्ड है wind load. Dead load हो गया, इंपोज लोड हो गया। Dead load के लिए I S eight seven five part one, impose load के लिए I S eight seven five part two. उसके बाद आता है आपको wind load. Wind load के लिए आपको I S eight seven five part three को कंसिडर करना है। इसमें आपको wind load से जुड़े हुए सारे कैलकुलेशंस के डेटाज और फॉर्मूलेज दिए हुए हैं, उनकी थ्योरीज इस कोड में दी हुई है। wind load क्या होता है, wind load के कैलकुलेट किस तरह से किया जाता है, एक बिल्डिंग पे wind load किस तरह से एक्ट करता है, एक ट्रस ब्रिज पे wind load किस तरह से एक्ट करता है, ये सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे wind load में। इसके बाद आता है earthquake load. Earthquake load एक स्ट्रक्चर पे जो लगता है वो आपको ग्राउंड के शेकिंग मूवमेंट से लगता है। तो जब ग्राउंड अगर शेक करता है तो इस इस पे जो स्ट्रक्चर खड़ा होता है तो ग्राउंड मूव करता है बट स्ट्रक्चर मूव नहीं होता है। तो जब ग्राउंड मूव होता है और स्ट्रक्चर मूव नहीं होता है तो ये एक तरह से इस पे इनर्शियल फोर्स लगता है स्ट्रक्चर पे। तो ये इनर्शियल फोर्स हम लोग कैलकुलेट करते हैं earthquake load वाले कोड से, जो है I S one eight nine three. इसमें आपको सारे फॉर्मूलाज दिए हुए हैं, सारे इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं कि कितने हाइट की बिल्डिंग पे हमें earthquake load लगाना है, किस जोन में क्या वैल्यू होता है। हम लोग ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करेंगे earthquake load में। तो इसके लिए हम लोग रेफर करेंगे I S one eight nine three.
इसके बाद आता है एक्सीडेंटल लोड्स। वो लोड्स जो आप इमेजिन करके नहीं चलते हैं, आप एज्यूम करके नहीं चलते हैं कि ये स्ट्रक्चर में आएंगे, बट जो आपके मटेरियल्स आप ट्रांसपोर्ट करते हैं बिल्डिंग में नीचे से ऊपर तक, तो वो एक्सीडेंटली अगर हैवी वेट के मटेरियल्स हैं वो कहीं पे अगर गिर गए तो उसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। अगर वो कंसिडरेबल इम्पैक्ट होगा तो वो आपको लेना पड़ेगा। अगर वो बहुत लाइट वेट मटेरियल्स है या फिर नॉमिनल वेट के मटेरियल्स है तो उसके लिए फिर आपको वो इग्नोर करना पड़ेगा। तो ये एक्सीडेंट लोड्स के लिए कोई कोड नहीं होता है। इसके लिए आपको आपके मटेरियल का जो वेट होता है वो आपको उसी तरह से जो इंजीनियर होंगे उनकी एक्सपीरियंस के हिसाब से ये डिसाइड होता है कि हम एक्सीडेंटल लोड्स लेंगे या नहीं लेंगे, लेंगे तो कितना लेंगे, ये सारी चीज़ें आती हैं एक्सीडेंटल लोड्स में। तो अब हम लोग एक एक करके बात करेंगे इन सारे लोड्स के बारे में। अब सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Dead loads के बारे में। ये सारे यूनिट वेट्स है इंपॉर्टेंट बिल्डिंग मटेरियल्स के जो आपको I S eight seven five part one में प्रोवाइडेड है। आपको अगर I S eight seven five part one का लिंक हो सकेगा तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे जिससे आप डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आप गूगल पे I S eight seven five part one search करेंगे तो आपको मिल जाएगा वो। उसमें आपको सारे बिल्डिंग मटेरियल्स के प्रोवाइडेड है, उसमें सेल्फ वेट, Dead load, और हम आपको इसमें से जो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर हमको लगा कि ये इंपॉर्टेंट मटेरियल्स है इनका बताना चाहिए, वो हम आपको स्क्रीन पे दे दिए हैं। तो जैसे एस्बेस्टस शीट, आपको पता होगा जब आप एक टेम्प्रोरी रूफ बनाते हैं तो आप एक एस्बेस्टस शीट प्रोवाइड करते हैं, तो उस एस्बेस्टस शीट का जो यूनिट वेट होता है वो होता है हर मीटर स्क्वायर पे 0.13 किलो न्यूटन। ठीक है, ये कंसिडर करना पड़ता है। जब आप एस्बेस्टस शीट लगाते हैं तो आपको इस यूनिट वेट से एस्बेस्टस शीट का जो एरिया होता है वो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये किलो न्यूटन में लोड दे देगा, क्योंकि अभी ये पर मीटर स्क्वायर में है। तो आपका जितना मीटर स्क्वायर का शीट होगा, जब आप उस मीटर स्क्वायर से इस सेल्फ वेट को जो यूनिट वेट है इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको इस पूरे शीट का जो, अगर आप दो बाई चार मीटर का लगा रहे हैं एस्बेस्टस शीट, तो वो आपको हो जाएगा आठ मीटर स्क्वायर। तो एक मीटर स्क्वायर में पॉइंट वन थ्री है, तो जब आठ मीटर आप स्क्वायर लगाएंगे तो ये आपको point one three into eight हो जाएगा। तो उस हिसाब से आपका उस एस्बेस्टस शीट का सेल्फ वेट हो जाएगा one point zero four kilo newton. तो ये one point zero four kilo newton आपका एक एस्बेस्टस शीट का होगा जिसका साइज दो मीटर बाई चार मीटर होगा। उसी तरह जब आपका साइज बदलता चला जाएगा तो उस हिसाब से आपका ये यूनिट वेट है, आप इससे मल्टीप्लाई करते रहेंगे तो आपको उस मेंबर का आपको यूनिट वेट मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद आते हैं प्लेन कंक्रीट। जैसे कि पहले बता चुके हैं हर मीटर क्यूब में इसका सेल्फ वेट होता है 24 किलो न्यूटन। तो अगर हम लोग एक कंक्रीट कास्ट कर रहे हैं 100 एम क्यूब का, तो हम लोग का एक एम क्यूब के लिए 24 किलो न्यूटन सेल्फ वेट है। तो अगर हम लोग जब 100 एम क्यूब कास्ट कर रहे हैं तो ये टोटल वेट इसका हो जाएगा 2400 किलो न्यूटन। ये 2400 किलो न्यूटन उस पीसीसी का वेट होगा जो हम कास्ट करेंगे। या तो हम रोड बनाएंगे या अगर हम कहीं पे भी अपने फ्लोरिंग पे अगर हम पीसीसी करना चाहते हैं तो उसमें हमारा जो टोटल लोड हो जाएगा वो हो जाएगा 2400 किलो न्यूटन 100 एम क्यूब के लिए, एक एम क्यूब के लिए 24 किलो न्यूटन। तो अगर हमारा ये एक स्लैब के ऊपर से हम एक्स्ट्रा पीसीसी प्रोवाइड कर रहे हैं तो हम लोगों को स्लैब में इस पीसीसी का जो वेट निकलेगा वो उसको ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि स्ट्रक्चर स्लैब के ऊपर वो ये एक एक्स्ट्रा वेट की तरह प्रोवाइड हो रहा है।
अब बात करते हैं जैसे आरसीसी की। आरसीसी का सेल्फ यूनिट वेट है 25 किलो न्यूटन पर एम क्यूब। अगर हम लोग एक 100 एम क्यूब का स्लैब बना रहे हैं तो वो आरसीसी का स्लैब है, तो उस स्लैब का अपना सेल्फ वेट जो हो जाएगा वो हो जाएगा 2500 किलो न्यूटन। तो वो 2500 किलो न्यूटन अगर स्लैब 10 पिलर कॉलम्स पे सपोर्टेड हैं तो अगर वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं तो वो twenty five, twenty five hundred divided by ten हो जाएगा। मतलब हर कॉलम्स के ऊपर आपको 250 किलो न्यूटन का सेल्फ वेट जो स्लैब का है वो आएगा। तो वो कॉलम के ऊपर क्या होगा, एक लोड के तरह से काउंट होगा, वो कॉलम का सेल्फ वेट नहीं होगा। जो अगर एक एग्जांपल लेते हैं, ये आपका एक स्लैब आप कास्ट करें, ये आपका सेक्शन है, ये आपका स्लैब है, ये कुछ इतना एम एम थिक है और ये आपको पिलर्स पे सपोर्टेड है, कॉलम्स पे। इसका अगर हम प्लान बनाते हैं तो ये आपका प्लान है, यहाँ पे आपके कॉलम्स हैं और ये इस टोटल का साइज है 10 मीटर बाई 10 मीटर का एक रेक्टेंगल है। इस पे आप आरसीसी का स्लैब बना रहे हैं। तो अब क्योंकि आरसीसी का यूनिट वेट है 25 किलोमीटर पर मीटर क्यूब, आपके पास टोटल जो एरिया आ रहा है जो आपका 10 by 10 is equal to 100 metre square. और एग्जाम्पल के लिए सिर्फ इसको कंसिडर करते हैं कि ये 1 मीटर का थिक आप स्लैब कास्ट कर रहे हैं, तो टोटल वॉल्यूम जो हो जाएगा इस स्लैब का वो हो जाएगा 10 metre by 10 metre by 1 metre. तो टोटल हो जाएगा इसका 100 M cube, 100 M cube 10 by 10 by 1। अब ये तो हो गया इसका टोटल वॉल्यूम। जब हम इसको यूनिट वेट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा इसका टोटल वेट। तो जब हम इसको यूनिट वेट है हमारा 25, तो टोटल वेट आपका आ रहा है 2500 किलो न्यूटन। ये आपको इस 100 एम क्यूब के स्लैब पे आ रहा है। अब क्योंकि ये 10 बाई 10 का स्क्वायर है तो इस पे जो टोटल लोड आ रहा है ये चार पार्ट में डिवाइड होगा। इस कॉलम के ऊपर भी जो लोड आएगा वो इसका इक्वल होगा, ये चारों में इक्वल लोड आएगा। तो मतलब है कि 2500 डिवाइडेड बाई 4, तो इसका मतलब है कि आपके पास अप्रॉक्स 625 किलो न्यूटन का लोड इस कॉलम पे, 625 किलो न्यूटन का लोड इस कॉलम पे, 625 का इस कॉलम पे और 625 इस पे, चारों पे 625 का किलो न्यूटन का लोड एक्ट कर रहा है इस स्लैब की वजह से, जिसका साइज 10 बाई 10 बाई 1 है। अब, अब हम इस कॉलम की बात करते हैं। अब ये कॉलम है, इसके ऊपर जो ये लोड था अब ये पॉइंट लोड की तरह एक्ट हुआ, क्योंकि यहाँ पे एक यूडीएल था स्लैब, उसका टोटल था 2500। उस 2500 को जब हमने एक सिंगल कॉलम की अगर हम बात कर रहे हैं तो वो आया आपको 625। तो ये 625 क्या आएगा, इसका सपोर्ट रिएक्शन आएगा। अगर हम इसको इस तरह से देखें कि ये हमारा सपोर्ट है, ये हमारा सपोर्ट है और इसके ऊपर ऐसे यूडीएल आ रहा है, तो ये यूडीएल का टोटल जब हम सपोर्ट रिएक्शन निकालते हैं तो वो पॉइंट लोड की तरह होता है। तो ये पॉइंट लोड का वेट क्या होगा, ग्रेविटी के हिसाब से ये डाउन में एक्ट करेगा, तो ये स्लैब का वेट आपको इस कॉलम पे जाएगा। तो ये 625 किलो न्यूटन, तो जब आप कॉलम डिजाइन करेंगे तो आपको 625 का तो इसके ऊपर लोड आ रहा है, प्लस आपको इस वाले जो आपका आरसीसी का कॉलम है इसका आपको सेल्फ वेट निकालना होगा। तो सेम कॉन्सेप्ट इसमें भी आएगा। ये इस कॉलम का साइज अगर आपका 300 M M by 300 M M और बाई इसकी जो हाइट है ये आपको थ्री मीटर है, तो आपको इसका टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, three into zero point three metre into zero point three metre. जो इसका जो टोटल निकलेगा उसको आप 25 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आपको सेल्फ वेट आ जाएगा। तो ये आप ऐड करेंगे इस लोड में। अगर मान लीजिए कि वो 25 किलोन्यूटन निकलता है तो 625 किलोन्यूटन प्लस 25 किलोन्यूटन, तो आपको टोटल लोड आ जाएगा इस कॉलम के ऊपर 650 किलोन्यूटन। इसके लिए आपको ये वाला कॉलम डिजाइन करना पड़ेगा। अगर आप 625 किलोन्यूटन को ही लोड मान लेंगे तो जब ये आप कॉलम कंस्ट्रक्ट करेंगे तो फुटिंग आप डिजाइन करेंगे कि टोटल 625 का लोड इसके ऊपर एक्ट करे, लेकिन इसके ऊपर तो एक्चुअली 625 नहीं ऐड करके 650 ऐड कर रहा है क्योंकि ये भी सेल्फ वेट आया। तो इस केस में ये अंडर डिजाइन हो जाएगा, मतलब जो डिजाइन की रिक्वायरमेंट 650 के लिए होनी चाहिए थी वो 625 के लिए हुई, तो ये वाला फुटिंग के फेल होने के चांसेस रहेंगे। तो इसलिए आपको हर मेंबर का अपना सेल्फ वेट भी लेना है और फिर आपको जो मेंबर का लोड जिसके ऊपर एक्ट कर रहा है वो भी उसमें ऐड करना है। इस तरह से हम लोग डिजाइन में अप्रोच करेंगे। तो ये तो खैर बात की बात है, लेकिन आपको सेल्फ वेट कैलकुलेट करना मेन पर्पज था इससे बताना। उसके बाद आपको ब्रिक मैसनरी, अगर आप ब्रिक वॉल कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो उसमें आपका जो उसका एम क्यूब होगा, जो उसका वॉल्यूम होगा, उसका यूनिट वेट 20 है, आप उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ब्रिक मैसनरी का वेट निकल जाएगा। उसी तरह सीमेंट प्लास्टर, अगर आप प्लास्टर कर रहे हैं ब्रिक मैसनरी के ऊपर तो उसका यूनिट वेट 20 किलोमीटर है, आप उसका एम क्यूब निकालेंगे तो उसको सीमेंट प्लास्टर का आपको वेट निकल जाएगा। और इसी तरह स्टील का, अगर आपके ये स्टील के दो कॉलम्स हैं और इसके ऊपर आपने एक स्टील का आई बीम रखा, तो अब आपको अगर निकालना है कि ये आई बीम का वेट कितना है, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे कि आपको इसका डायमेंशंस पता होना चाहिए कि ये लेंथ कितना है। इस आई सेक्शन की अगर हम लोग क्रॉस सेक्शन की बात करें तो इसका आई सेक्शन का जो एरिया है वो आप कैसे निकालेंगे, तो इसका आई सेक्शन का आपको क्रॉस सेक्शनल एरिया जो होता है वो आपको गिवन है आपको स्टील टेबल में। लास्ट वीडियो में हम लोग आपको बताए थे कि जो स्टील के जुड़े हुए जितनी भी प्रॉपर्टीज होती है, आई सेक्शन हो या सी सेक्शन हो, वो सारा आपको स्टील टेबल में मिलता है। तो स्टील टेबल में जब आप देखेंगे तो अगर आप I S, I S M B three hundred अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आप I S M B three hundred का प्रॉपर्टी स्टील टेबल में जाके देखेंगे कि उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है। वो cross sectional area for example अगर आपको twenty five hundred and sixteen M M square है तो ये तो आपको हो गया क्रॉस सेक्शनल एरिया। अब ये आई सेक्शन जो है ये आपको 6 मीटर लंबा है, तो ये तो क्रॉस सेक्शनल एरिया हुआ। इसकी जो लेंथ है ये कुछ 6 मीटर के इतना है, तो आप twenty five hundred sixteen into six करेंगे तो वो जो आपका टोटल वेट होगा वो आपको हो जाएगा इस आई सेक्शन का टोटल वेट। तो फिर आप क्या करेंगे कि इसको अगर ये इक्वल स्पैन है तो आप इसको हाफ लोड इसके ऊपर कंसिडर करेंगे, हाफ लोड इसके ऊपर कंसिडर करेंगे। तो इस तरह से आपको स्टील सेक्शन का यूनिट वेट, सेल्फ वेट निकाला जाता है। उसका cross sectional area steel table से ऑब्टेन कीजिए अगर वो रेगुलर शेप का नहीं है तो। रेगुलर शेप का अगर ये आपका रेक्टेंगल होता तो आप डायरेक्टली इसका length into breadth into height कर लेते तो आपको क्रॉस, इसका वॉल्यूम निकल जाता। लेकिन आई सेक्शन का फिर आपको बहुत टेडियस कैलकुलेशन हो जाएगा तो वो टाइम कंज्यूमिंग नहीं होगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि आई सेक्शन का डायरेक्टली स्टील टेबल से जा करके ये उठा लेंगे कि इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है और उसको लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा टोटल वॉल्यूम निकल जाएगा। फिर उसको हम लोग उसके यूनिट वेट 78.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसका टोटल सेल्फ वेट निकल जाएगा। ठीक है, इसके बाद आता है ग्रेनाइट। ग्रेनाइट स्टोन का अगर आप मैसनरी बनाते हैं, अगर आप ग्रेनाइट स्टोन यूज़ करते हैं तो उसका आपको, जैसे आप ब्रिक मैसनरी बनाते हैं तो उसका यूनिट वेट 20 होता है, अगर आप ग्रेनाइट स्टोन यूज़ करेंगे तो उसका यूनिट वेट 24 किलोन्यूटन होता है। तो आप फिर क्या करेंगे कि जिसका वॉल्यूम निकालेंगे कि कितने साइज में आपको ब्रिक मैसनरी लग रहा है, स्टोन मैसनरी, और उसको यूनिट वेट 24 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको इस ग्रेनाइट स्टोन मैसनरी का सेल्फ वेट निकल जाएगा। तो और भी बहुत सारे मटेरियल्स हैं जो आपको I S eight seven five part one में मिल जाएंगे। तो हम आपको कहेंगे, रिकमेंड करेंगे कि आप I S eight seven five part one एक बार खोलिए, उसको एक बार उनके पेजेस पलटिए, उसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। और अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Live load के ऊपर। जो हमारा इम्पोज लोड में Live load होता है वो Live load I S eight seven five part two में होता है। उसमें आपको क्या इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं, किस किस तरह के स्ट्रक्चर होते हैं और उनके लोड्स को किस तरह से हम लोग काउंट करते हैं, ये उसमें दिया हुआ है। अब आते हैं Live load पे। Live load आपको I S eight seven five part two में मिलता है। इसमें आपको अलग-अलग बिल्डिंग्स के हिसाब से या स्ट्रक्चर्स के हिसाब से, जैसे रेसिडेंशियल बिल्डिंग है तो उसके लोडिंग्स कंडीशन दिए हुए हैं, फिर कमर्शियल बिल्डिंग है या इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग है, स्कूल कॉलेजेस हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, ऑफिसेज हैं, सबके हिसाब से अलग-अलग आपको live loads I S eight seven five part two में प्रोवाइडेड है। उसमें से जो इम्पोर्टेंट हमको लगा कि आपको पता होना चाहिए वो आपको हम स्क्रीन पे यहाँ दे दिए हैं बोर्ड पे, और बाकी आपको सारे, सारी लोड्स का इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। उसके लिए आप I S eight seven five part two download कीजिए, आप उसमें देखिए कि आपको अलग-अलग केसेस के लिए अलग-अलग लोड्स क्या दिए हुए हैं। ये लोड्स आपको फ्लोर्स पे एक्ट करते हैं। Live load जो होता है वो हमेशा आपको फ्लोर पे, स्लैब पे एक्ट करता है बिल्डिंग्स के केस में, ब्रिजेस के केस में वो उसके स्लैब पे एक्ट करेगा। तो इस तरह से हम लोग Live load को पर मीटर स्क्वायर के लिए हमेशा लगाते हैं। ये क्योंकि एक, एक फ्लोर पे एक्ट करता है तो वो एक फ्लोर के ऊपर से मूव करके चला जाता है, इस तरह का लोड होता है, तो उसका पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से I S eight seven five part two में लोड्स गिवन है। तो जैसे कि हम लोग अगर बात करें लिविंग रूम का, अगर हम रेसिडेंशियल बिल्डिंग की बात करें तो लिविंग रूम का जो Live load होता है वो होता है टू किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर। मतलब लिविंग लोड में टू, हर मीटर स्क्वायर पे दो किलोन्यूटन का लोड एक्ट कर रहा है, ऐसा हम लोग कंसीडर करके चलेंगे। तो अगर हम लोग बीस, अ, दस मीटर स्क्वायर का अगर हम लोग का स्लैब है तो हम लोगों का टोटल लोड उस स्लैब के ऊपर जो हमारा, अ, फर्नीचर लोड या पर्सन का जो लोड होगा Live load, वो आपको हो जाएगा twenty kilo newton, twenty kilo newton पूरे आपको फ्लोर्स पे। अब उसको आपको फिर इवनली डिस्ट्रीब्यूट करना है आपके कॉलम्स पे कि ये लोड आपको beams पे कितने जा रहे हैं, फिर बीम से कॉलम पे कितने ट्रांसफर हो रहे हैं। लेकिन जो स्लैब का अपना सेल्फ वेट जो होगा, जो Dead load स्लैब का कैलकुलेट हुआ था, उसमें जो आप ऐड करेंगे वो ऐड करेंगे आपको इस Live load का कंप्लीट लोड। कंप्लीट लोड का मतलब है कि जितने मीटर स्क्वायर का स्लैब होगा उतना इंटू टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो उतना टोटल किलो न्यूटन आपको टोटल Live load हो जाएगा।
उसके बाद अगर किचन की बात करें तो उसमें हर मीटर स्क्वायर पे थ्री किलोमीटर का लोड कंसिडर किया जाता है। उसी के साथ जब डाइनिंग रूम की बात करें तो उस पर फोर किलोमीटर का लोड कंसिडर किया जाता है। क्यों किया जाता है फोर किलोमीटर? क्योंकि जो फर्नीचर हमारा डाइनिंग रूम में लगा होता है उसके ऊपर आपको जो सारे मतलब फूड्स लगते हैं उसका वेट प्लस आपको जो आप लोग डाइनिंग पे बैठते हैं उसका लोड, ये सारे को कंसिडर करते हुए सेफर साइड में फोर किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर का लोड डाइनिंग रूम में लगाया जाता है। उसी के बाद फिर आपको ऑफिस में 2.5 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, हर मीटर स्क्वायर पे 2.5 किलोन्यूटन का लोड लग रहा है, ऐसा हमें कंसीडर करके चलना है। उसका स्टोर रूम्स में क्योंकि सामान स्टोर करते हैं इसलिए उसका लोड ज़्यादा है, वो है five kilometre per metre square. Bathrooms and toilets में क्योंकि one person at a time होता है इसलिए उसको two kilometre per metre square का लोड कंसिडर करते हैं। ये सारी चीज़ें आपको I S eight seven five part two में गिवन है, ये वहीं से ही ये सारी वैल्यूज आई हुई हैं। स्टेयरकेस और कॉरिडोर्स में हम लोग थ्री किलोमीटर का लोड कंसिडर करके चलते हैं हर मीटर स्क्वायर पे, और बालकनीज में हम लोग फोर किलोमीटर का हर मीटर स्क्वायर पे लोड कंसिडर करके चलते हैं। ये सारे लोड्स को हम लोग अपने बिल्डिंग में जब हम बिल्डिंग डिज़ाइन करते हैं या जब हम स्टील का कोई स्ट्रक्चर डिज़ाइन करते हैं तो उसमें हम लोग ये सारे लोड्स को ध्यान रखते हैं। फिर हम लोग Dead load का कैलकुलेट करते हैं, Live load कैलकुलेट करते हैं, अगर wind load एक्ट कर रहा है तो wind load भी कैलकुलेट करते हैं। फिर उन सारे को जोड़ करके एक लोड कॉम्बिनेशन बनता है जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। तो ये लोड कॉम्बिनेशन हम लोग पूरा निकालते हैं कि सारे लोड अगर एक साथ एक्ट करेंगे तो क्या इफेक्ट होगा, और फिर उसके हिसाब से हमें जो मेंबर्स लगाने हैं उनका साइजेस क्या रिक्वायर्ड होगा। ये है हमारा कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ये सारे हैं आपको Live loads. अब हम लोग बात करेंगे, आपको Dead load हो गया, Live load हो गया, अब हम बात करेंगे wind load के बारे में। अब बात करते हैं wind load के बारे में। wind load में आप सबसे पहले I S eight seven five part three इसके लिए हम लोग कंसिडर करते हैं। आप जब उसको ओपन करेंगे तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। एक बार शॉर्ट में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको वो पढ़ने में फिर आसानी होगी। सबसे पहले एक चीज़ समझते हैं कि जो हमारा इंडिया का मैप है इसमें आपको हर तरफ अलग-अलग विंड का प्रेशर होता है, हर एरिया में विंड का प्रेशर डिफरेंट होता है। I am really sorry अगर ये कुछ एक्यूरेट नहीं बने तो, ये सिर्फ रफ स्केच है समझाने के लिए। तो आपको जो जैसे इधर आपको सारे सी वाले पोर्शंस हैं तो इधर का विंड प्रेशर कुछ डिफरेंट होता है। इधर आपको हिमालयन रेंज है तो हिमालयन रेंज होने की वजह से इधर का प्रेशर कुछ डिफरेंट होता है। जो सेंट्रल पोर्शंस होते हैं उनका प्रेशर थोड़ा डिफरेंट होता है। तो I S eight seven five part three में आपको wind load के लिए आपको अलग-अलग एरिया के हिसाब से बहुत सारे सिटीज़ का उसमें एक टेबल बना हुआ है, हो सकेगा तो आपको स्क्रीन पे दिखा देंगे वो टेबल। तो उसमें आप देखेंगे कि अलग-अलग, अ, एरिया के लिए आपको अलग-अलग विंड का स्पीड दिया हुआ है, बेसिक विंड स्पीड कि कितने मीटर पर सेकेंड के हिसाब से विंड ट्रेवल कर रहा है। तो ये आपको एक जोन के हिसाब से मतलब बांटा गया, जो एक सिटी बताया बताया गया उसमें कि एक सिटी का basic wind speed for example अगर 47 मीटर पर सेकेंड है तो उसके मतलब है कि उसके आसपास के एरिया का जब तक आपको दूसरे किसी पोर्शन का आपको विंड स्पीड नहीं मिल जाता, जैसे किसी दूसरे सिटी में 42 मीटर पर सेकेंड का स्पीड दिखा रहा है, तो मतलब कि अगर यहाँ 42 का दिखा रहा है तो ये कुछ जोन जो है ये 42 के स्पीड पे है, ये जो कुछ जोन है यहाँ 47 के स्पीड से विंड स्पीड है। तो आपको पहले आपका एरिया डिसाइड करना पड़ेगा कि आप जो कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं वो किस एरिया में लाई करता है। तो आपको उस एरिया का आपको बेसिक विंड स्पीड जो वीबी है, बेसिक विंड स्पीड, ये आपको चेक करना है कि वो मैप में या टेबल में कहाँ पे कितना विंड स्पीड चल रहा है। तो आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा वीबी का। अब ये क्यों चाहिए? तो हमारा जो ये वीजेड होता है, मतलब जो हमारा विंड का जो डिज़ाइन स्पीड हम लोग कैलकुलेट करते हैं, हम लोगों को पहले विंड का स्पीड कैलकुलेट करना पड़ेगा, डिज़ाइन स्पीड, कि हम लोग किस स्पीड को कंसिडर करने वाले हैं अपने स्ट्रक्चर में लगाने के लिए। एक्चुअल स्पीड है ये, हम लोग निकालेंगे डिज़ाइन स्पीड, और फिर उस डिज़ाइन स्पीड से हम लोग निकालेंगे कि हमारे स्ट्रक्चर पे प्रेशर कितना पड़ रहा है विंड की वजह से, जिसके लिए हमारा वो मेंबर डिज़ाइन होगा। तो जो डिज़ाइन स्पीड निकालते हैं इसका फॉर्मूला होता है K one into K two into K three into V B. तो वी बी है आपका बेसिक विंड स्पीड, तो ये तो आपको टेबल से ऑब्टेन हो जाता है। अब आपको बचा ये तीन फैक्टर्स, ये तीन फैक्टर्स आप मल्टीप्लाई करेंगे इस वी बी में तो आपको ये बन जाएगा डिज़ाइन स्पीड। अब ये तीन फैक्टर्स क्या है, K one, K two and K three. K one risk factor, risk factor मतलब आपका स्ट्रक्चर किस तरह का है, ये आपका रेसिडेंशियल स्ट्रक्चर है या इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, जैसे कि डैम वगैरह है, ब्रिजेस हो गए कि जिनका लॉस आपको कैटेस्ट्रॉफिक होगा, तो उस हिसाब से आपको risk factor I S eight seven five part three में गिवन है, तो वो आप ऑब्टेन कर लेंगे के वन के लिए। Second K two, coefficient based on terrain height and structure size, मतलब आपका स्ट्रक्चर, आपका जो टेरेन है उसका हाइट क्या है, आपके स्ट्रक्चर का साइज क्या है, इसके डायमेंशंस क्या है, उसके हिसाब से आपको अलग-अलग डायमेंशन के हिसाब से अलग-अलग के टू का वैल्यू निकलता है। अगर आपका स्ट्रक्चर स्क्वायर है और उसका डायमेंशन 20 मीटर बाई 20 मीटर है, या आपका स्ट्रक्चर रेक्टेंगुलर है और एक साइड में उसका 20 मीटर, दूसरे साइड में उसका डायमेंशन 100 मीटर है, आपका स्ट्रक्चर अगर 10 स्टोरी है या आपका स्ट्रक्चर अगर 5 स्टोरी है, तो उसके हिसाब से अलग-अलग बिल्डिंग के साइजेस के हिसाब से आपको अलग-अलग के टू वैल्यू मिलता है। मतलब कोफिशिएंट जो मिलता है ये टेरेन हाइट और स्ट्रक्चर साइज के हिसाब से होता है। तो ये हम लोगों को आता है के टू। ये भी आपको table I S eight seven five part two part three में आपको टेबल नंबर हो सकेगा तो स्क्रीन पे दे देंगे, तो इसमें आपको कैलकुलेट करना पड़ता है कि ये आपका के टू का कोफिशिएंट क्या है। तो आपको के वन मिल जाता है, फिर के टू मिल जाता है, फिर आता है के थ्री का फैक्टर, जो टोपोग्राफी का फैक्टर है। इंडिया में हम लोग जनरली के थ्री का वैल्यू वन रखते हैं, लेकिन वो भी आप I S eight seven five में ऑब्टेन कर सकते हैं, वो वन ही होगा। तो ये तीन वैल्यू जो आपको मिल जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर ये आपको आया है वन, के टू आपको आ गया है पॉइंट नाइन और के थ्री आ गया है वन। तो आपका ये टोटल जो वैल्यू हो जाएगा, अगर वी बी आपका फोर्टी सेवन है फॉर एग्जांपल, तो के वन आपका वन है इंटू के टू आपका पॉइंट नाइन है और के थ्री आपका वन है, मतलब ये टोटल क्या हो जाएगा point nine into forty seven, ये वाला वैल्यू आपका आ जाएगा डिज़ाइन स्पीड। आप फोर्टी सेवन नहीं लेंगे तब, तब आप लेंगे point nine into forty seven जो वैल्यू होगा वो आप कंसिडर करेंगे डिज़ाइन स्पीड आपका। तो आपका डिज़ाइन स्पीड कैलकुलेट हो गया। उसके बाद आप क्या करेंगे, पीजेड जो प्रेशर हम लोग कैलकुलेट करते हैं वो होता है point six into V Z square. V Z आपको ऑब्टेन हो चुका है, इसका स्क्वायर करके आप पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको प्रेशर का वैल्यू निकल जाएगा जो आप अपने स्ट्रक्चर पे लगाएंगे और उसके हिसाब से आपका स्ट्रक्चर आगे डिज़ाइन होगा। ठीक है, ये एक बहुत लंबा प्रोसेस होता है, उस किसी वीडियो में आपको विंड प्रेशर को कंसिडर करते हुए स्ट्रक्चर डिज़ाइन करना भी बताएंगे। अभी फ़िलहाल के लिए सिर्फ ये जानना ज़रूरी है कि ये सारी चीज़ें क्या है, ये फॉर्मूला कहाँ से ऑब्टेन हुआ, इन फॉर्मूला में ये जो वैल्यूज़ यूज़ किए हुए हैं ये क्या है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं earthquake के बारे में। Earthquake load के लिए अभी बहुत ज़्यादा कुछ बताने का है नहीं, बस आप इतना समझ लीजिए कि earthquake का जो फोर्स होता है वो आपको इनर्शियल फोर्स होता है। तो आपको वो ग्राउंड के मूवमेंट पे आपको जो कितना प्रेशर जनरेट हो रहा है वो आप स्ट्रक्चर पे अलग-अलग जॉइंट्स पे आप उन लोड्स को लगाते हैं, क्योंकि जो जॉइंट होता है वो स्ट्रक्चर का सबसे वीकेस्ट पोर्शन होता है, तो वो उन जॉइंट्स पे सिस्मिक का लोड लगता है और फिर उस हिसाब से आपके कंपोनेंट्स डिज़ाइन होते हैं। तो अभी इस आपके सिलेबस के हिसाब से अभी आपको सिस्मिक लोड कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि earthquake load क्या होता है। तो ये एक इनर्शियल फोर्स होता है। ठीक है, इसके बाद आता है snow load. Snow load India में जो आपको हिली रीजन्स है वहाँ जहाँ पे स्नोफॉल होता है वहाँ पे आपको snow load कंसिडर करना पड़ता है। Snow load का फॉर्मूला होता है S is equal to mu into S naught. अब एस क्या होता है? एस होता है जो आपके रूफ के जो प्लान एरिया पे आपका स्नो का टोटल लोड होता है। ये कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो हम लोग म्यू इंटू एस नॉट करते हैं। म्यू क्या होता है? ये शेप कोफिशिएंट होता है। अलग-अलग बिल्डिंग के अलग-अलग साइजेस के हिसाब से आपको shape coefficient I S eight seven five part four जो snow load को डील करता है उसमें आपको ये शेप कोफिशिएंट्स मिल जाएंगे। इसके बाद आता है आपको एस नॉट। एस नॉट है आपका ग्राउंड snow load, मतलब जो ग्राउंड, स्नो का जो डेंसिटी होता है वो मल्टीप्लाइड बाई आपका जो अनडिस्टर्ब जो स्नो का थिकनेस होता है वो हम लोग मल्टीप्लाई करके एस नॉट हम लोग I S eight seven five part four के हिसाब से निकाल लेते हैं। तो इनको जब हम दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें प्लान एरिया पे snow load पर मीटर स्क्वायर पे मिल जाता है कि कितना एक्ट कर रहा है। तो ये सब है आपको रेगुलर यूज होने वाले जो सारे लोड्स थे, जैसे dead load, live load, wind load, snow load, ये सारे हैं जो आपको कैलकुलेट करने पड़ते हैं। बाकी सारे लोड्स आपको इन्फॉर्मेटिव लोड्स होते हैं, उनकी वैल्यूज आपको डायरेक्टली I S code से मिल जाती है। तो ये सारे लोड्स, अब हम लोग इन सारे लोड्स को क्या करेंगे कि जब हम स्ट्रक्चर डिज़ाइन करेंगे तो हमें क्वेश्चंस में क्या होता है कि लोड्स डायरेक्टली गिवन रहता है कि 200 किलोन्यूटन का यूडीएल एक्ट कर रहा है तो उसके हिसाब से हम डिज़ाइन कर दें। लेकिन अगर हम प्रैक्टिकल पर्पस से जानना चाहें तो हमें वो 200 किलोन्यूटन कैसे निकला, तो हमें तो प्रैक्टिकल पर्पस में नहीं पता रहता है। न्यूमेरिकल्स के हिसाब से अगर हम बात करें तो हमें पता है, लेकिन अगर हम एक्चुअल कंडीशंस की बात करें तो हमें इस तरह से ये कैलकुलेट करके निकालना पड़ेगा कि हमारा बिल्डिंग के ऊपर लोड कितना आ रहा है और उस किस लोड के लिए हमें डिज़ाइन करना है।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.